तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका फिर से हमारे एक नए ब्लॉग में। बारह jyotirlinga चार धाम की इस यात्रा में गाजियाबाद से निकले हुए करीब आज मुझे इक्यासी दिन हो चुके हैं और अभी मैं आया हूँ पद्मनाभ स्वामी मंदिर के दर्शन करने, जो कि इस तरफ है। और अभी अंदर चल के जो है मंदिर के दर्शन करते हैं। ये मंदिर का अंदर इस एक किला कहते हैं उसको, उसके अंदर ही जाकर ये खूबसूरत सा एक मंदिर है। सबसे पहले मैं आपको दिन की शुरुआत दिखा देता हूँ कि दिन की शुरुआत हमारी जो है कैसे हुई।
अभी मैं हूँ कन्याकुमारी में, और कन्याकुमारी में पीछे वहाँ भारत सेवा आश्रम में रुका हुआ था और यहाँ से अब मैं निकल गया हूँ। तो सुबह सुबह आप ये जो कन्याकुमारी का मेन घाट है उसके पास ही आंटी लोग यहाँ पर लगाती है पीछे ही। तो यहाँ पर सिर्फ बीस रुपये मिल जाता है और यही नाश्ता सेम हमने किया था, कितने में, दस चालीस चालीस रुपये का ना, हाँ हाफ, बिल्कुल हाफ इसमें।
हम्म <laughs> दोनों एक दूसरे को रिकॉर्ड कर रहे हैं।
<laughs> तो चलो पहले खाते हैं। भाई साहब ये बंदा मेरे साथ परेशान हो गया क्योंकि मैं ऐसा आदमी हूँ जो मैं बनाता हूँ प्लान एक दिन में, एक मिनट में, कितने ही बड़े प्लानों में एक दिन में सोचता हूँ और अगले दिन निकल जाता हूँ। सब मुझसे Instagram पे भी पूछते हैं कि अगला प्लान क्या होगा, मुझे पता ही नहीं होता, मैं एक दिन में सोचता हूँ और निकल जाता हूँ। तो ऐसे ही हो रहा है। अभी मैंने जस्ट अभी सोचा कि हम जाते हैं तिरुवनंतपुरम,
अब रिस्क नहीं लेगा मैं। त्रिवेंद्रम,
हाँ तिरुवनंतपुरम जाएंगे। तिरुवनंतपुरम यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं है तो इसलिए मैंने ट्रेन ले ली है क्योंकि बाहर से जो है हाईवे दूर है। तो तिरुवनंतपुरम से जो है हाईवे नज़दीक होगा, वहाँ पर एक मंदिर भी है, वो भी एक्सप्लोर कर लेंगे। तो पहले पहुँचते हैं तिरुवनंतपुरम। और आ, क्या कहना चाहोगे आप मेरे बारे में, कैसा लगा, कैसा लगा बातचीत मेरे साथ?
और वहाँ पे मुझे डिकैथलॉन भी जाना है। भाई अच्छा लगा देखो तुम्हारे साथ। मेरे को कैसा होता है, मेरा प्लान जो होता है वो मैं सक्सेस कर लेता हूँ, पर अगर नहीं भी हुआ so I am a type of guy who thinks positive. जो ठीक है, जो हो गया वो हो गया, बस आगे बस थोड़ा खतरा लग रहा है तुम्हारे साथ, मुझे डर लग रहा है।
तो हमें ये दो भाई मिले, कल भी हमें मिले थे ये दो भाई, और ये लोग अभी इंडिया ट्रैवल कर रहे हैं, एक एक साल के लिए कुछ निकले हैं ये लोग, और अभी ये साउथ में है। साउथ एक्सप्लोर करने के बाद धीरे धीरे इंडिया में आगे बढ़ेंगे।
We also nice video.
और अच्छा लगा आप लोगों से मिलके, मतलब नाइस टू मीट you. खंजा ओ खंजा मीरा, ओ खंजा मीरा। <laughs> साउथ की ट्रेनें को लेकर एकदम मस्त है, पूरी एकदम खाली खाली होती है, देखो कोई यहाँ पर आए नहीं, बहुत कम ही लोग हैं। और अभी हम जा रहे हैं तिरुवनंतपुरम। ये देखो बिल्कुल एकदम साइड साइड से ही जाएंगे, कोस्टल जो रेलवे होता है ना। और हमारा भाई जाएगा यहाँ से कोची होते हुए, ये कन्नौर ऐसे ये सब होते हुए ना, उद्दपी होते हुए, ये सब फलाना ढिकाना सब होते हुए <laughs> गोवा की तरफ ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, छोड़ो।
Mangalore
तो guys finally we reached Thiruvananthapuram Kerala. अभी मैं केरला में एंट्री हो गया है मेरा, and we are going to explore Shri Padmanabhaswamy Mandir, and I am trying to talk in English, that's why I'm I'm चलते हैं बाहर।
walk in English.
तो मंदिर जो है वो करीब हमसे डेढ़ किलोमीटर दूर था, लेकिन अभी जो हमें व्यवस्था मिली है रहने के लिए वो मिली है भारत सेवा आश्रम में, जो कि करीब हमसे पाँच किलोमीटर दूर है, अम्बलथारा नाम की एक जगह में। तो हम वहीं जा रहे हैं और हमने ली है एक बस पाँच किलोमीटर का ये डिस्टेंस कवर करने के लिए, क्योंकि सिटी एरिया जो होता है वहाँ पर जो है जल्दी से लिफ्ट मिलती नहीं है, प्लस दिक्कत बहुत ज़्यादा आती है गर्मी में। तो इसके लिए मैंने छोटा सा डिस्टेंस में हम ज़्यादा चार्ज नहीं लगना, दस बीस रुपये ही लगेंगे। तो वहाँ पहुँचते हैं पहले। अभी हम बस से उतर गए हैं और हम जहाँ से उतरे थे वहाँ से करीब छः सौ मीटर ही चलना पड़ेगा बस हमें। लेकिन केरला के जो गलियाँ हैं, नज़ारे हैं, काफ़ी खूबसूरत हैं। आसपास देखो बिल्कुल मस्त, चारों तरफ नारियल के पेड़ दिख रहे हैं और नज़ारा कितना खूबसूरत लग रहा है। तो दोस्तों फाइनली मैं उस लोकेशन पे पहुंच गया जहां पर कि मेरी आज व्यवस्था हुई है। ये देखो यात्रा धाम डॉट ओ आर जी की वेबसाइट ने मुझे आज ये रूम प्रोवाइड किया है। काफ़ी खूबसूरत लगा। अब तक मैं जहाँ तक रुका ना, मुझे लुक वाइज ये रूम काफ़ी खूबसूरत लगा। ये जो आर्ट और ये जो जैसे मतलब कमरे को जिस तरीके से रखा है ना, बहुत ही सुंदर। और बाहर का नज़ारा भी बहुत अच्छा है। अभी थोड़ा फ्रेश व्रेश हो जाओ, उसके बाद आपको पूरा डिटेल में दिखाता हूँ।
इस बंदे को है ना, इस बंदे को है ना कुछ तो दिक्कत है भाई, इसका पहले तो इलाज कराओ भाई। कुछ भी किधर भी मिर्गी आ जाती है, पता नहीं कीड़ा अंदर ऐसे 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 तैर रहा है। क्या होता है दिक्कत, क्या है भाई तुमको क्या दिक्कत है?
भाई मौज मौज।
<laughs> मुझे तो लगता है ये रातों रात मेरे साथ बोलता है कुछ, इधर से प्लान चेंज हो जाएगा इसका कुछ।
ऐसा है मेरा ना एकदम मिनटों में प्लान चेंज होता है, उसकी वजह से यार सॉरी।
दरवाजा खोलो।
एक चीज़, हाँ सबसे पहले तो मैं तुमको रूम दिखाता हूँ। फाइनली मैं एकदम फ्रेश फ्रेश होकर रेडी हूँ और ये है हमारा room. Thanks to Yatra Dham dot O R G जिन्होंने मुझे ये रूम प्रोवाइड किया। कसम से बता रहा हूँ, यात्रा धाम की वजह से आधा मेरा ये हौसला बना पड़ा है जिससे कि मैं अपनी इस यात्रा को कंप्लीट कर पा रहा हूँ। यात्रा धाम ये लोग <laughs> मतलब आ, ये लोग ना होते ना शायद मेरी यात्रा मतलब और मुश्किल हो जाती। इन लोगों की वजह से क्या मुझे आ, समय पे रूम मिल रहा है। जैसे कि आज हम एकदम से पहुँचे, क्या कहते हैं, पद्मनाथ स्वामी जी के दर्शन करने के लिए, तो वहाँ पर उन्होंने मुझसे एकदम से व्यवस्था करी। अब स्वामी जी जो थे यहाँ के केयर टेकर, वो हो गए गुस्सा क्योंकि मैं एकदम से टपक गया। तो डांट तो मुझे थोड़ी सुनने को मिली, डांट सुनने को मिली यात्रा धाम के स्टाफ को जिन्होंने मुझे अर्जेंट में ये व्यवस्था करके दी। गलती उनकी भी नहीं थी, गलती कहीं ना कहीं मेरी थी, मैं एकदम से पहुँचता हूँ तो <laughs> तो उसके लिए भी सॉरी अगर आप देख रहे हो यात्रा धाम तो, और उनके स्टाफ को। बाकी हम चलते हैं, आपको मंदिर के दर्शन कराते हैं। मंदिर बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है वहाँ की। तो दोस्तों अगर आप भी मेरी तरह टेंशन फ्री होकर ट्रैवल करना चाहते हो तो आप भी जो है यात्रा धाम डॉट ओ आर जी की वेबसाइट से डायरेक्ट अपने लिए किसी भी तीर्थ स्थल, किसी भी मंदिर, किसी भी धार्मिक स्थल पर जो है रूम बुक कर सकते हो अपने बजट में, कम से कम में और ज़्यादा से ज़्यादा, जैसा भी आपको ठीक लगे, जैसा रूम आपको चाहिए, मंदिर से नज़दीक, मंदिर से दूर, जैसा भी आपको चाहिए। तो इस ये इनकी वेबसाइट को विजिट करो, ये इनका ऐप का लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में सब मिल जाएगा, तो जाके विजिट करो और सेवा का फ़ायदा उठाओ। तो ये है भारत सेवा आश्रम संघ, बहुत ही साफ़ सुथरी और बहुत ही सुंदर जगह है। और यहाँ पर ये मंदिर लिखे हुए हैं जो कि आसपास हैं यहाँ पर, और हम जा रहे हैं यहाँ पर Shri Padmanabhaswamy temple, यहाँ पहुँचेंगे। और ये भी अट्रैक्शंस जो हैं यहाँ पर नज़दीक में ही हैं आसपास, अगर आप केरला आते हो तो यहाँ पर एक्सप्लोर कर सकते हो। ये है भारत सेवाश्रम संघ, इसी लोकेशन पे हम रुके हैं और आसपास का नज़ारा काफ़ी खूबसूरत है और काफ़ी शांत है, ज़्यादा ट्रैफिक नहीं है, बहुत हल्का बहुत ये भी जो भी है गली के अंदर जाके। और मेन जो जगह है वो थोड़ा सा ही पाँच सौ मीटर आगे हम मेन सड़क पे पहुंच जाएंगे। हमारी ये थाली लग चुकी है केरला की, इसमें देखो चावल कितने बड़े बड़े हैं, अंदाज़ा
चावल बहुत मतलब डबल या ट्रिपल साइज़ के चावल हैं और दो तीन तरीके की सब्ज़ी हैं। और अभी इसमें दो चपाती भी हमने ऐड कराई है क्योंकि मेरा काम बिना चपाती के जो है नहीं चलता। तो पहले अब खाना खा लेते हैं।
खा पी के अब जाके हमने किया लंच और अभी हम ले चुके फिर से बस पद्मनाभ स्वामी मंदिर के लिए। और थोड़ा हम पैदल चल के आगे थे, इसलिए ये बस फायदे में चार रुपये सस्ती पड़ गया। तीस रुपये की दोनों की टिकट है, करीब यहाँ से चार साढ़े चार किलोमीटर दूर है। और ये है कुछ बस का सीन। ये रस्सी लग रही है जिससे कि वो लोग घंटे हो जाते हैं तो बस रुक जाती है, जुगाड़ है मतलब।
मंदिर जो है भारत के केरल राज्य के पूर्वी किले के अंदर है। किले का जो गेट था वो आपको मैंने बाहर अभी दिखाया। और ये है आसपास का कुछ नज़ारा। मंदिर में एक और बात है कि इस मंदिर के अंदर आप धोती पहनकर ही दर्शन करने, लुंगी पहनकर ही दर्शन करने जा सकते हैं जेंट्स जो हैं, और बाकी लेडीज़ जो है वो साड़ी पहनकर ही अंदर दर्शन करने जा सकती हैं। तो शायद हो सकता है यहाँ पर आसपास बाहर जो है किराए पर जो है लुंगी मिल जाए, वरना हमें लुंगी खरीदनी पड़ेगी दर्शन करने के लिए। ये एक विष्णु भगवान का मंदिर है। इस मंदिर की एक खास बात और है कि ये मंदिर अपने छः तहखानों की वजह से जो है काफ़ी चर्चा में रहता है चारों तरफ।
पर अंदर कुछ भी अलाउड नहीं है, शर्ट, पैंट, बनियान, अम्ब्रेला, चप्पल, मोबाइल, कैमरा, बैग और ट्रॉली, हेलमेट, कुछ भी अलाउड नहीं है। आपको अंदर सिर्फ एक धोती पहनकर जाना होगा और तभी अंदर जा सकते हो आप। उससे पहले ये सारी चीज़ आपको जमा करनी पड़ेगी और हर चीज़ का सिंगल सिंगल चार्ज यहाँ पे लिखा हुआ है, पाँच पाँच ऐसा करके, मतलब सौ दो सौ रुपये तो आपको सारा सामान जमा करने के ही लग जाएंगे।
ये मंदिर विश्व भर में अपनी रहस्यमयी छह तहखानों की वजह से प्रसिद्ध है। कहा जाता है कि इन छह तहखानों में इतना पैसा था कि वो लोगों से गिनाए नहीं गिना। सिर्फ एक तहखाने में से ही एक लाख करोड़ रुपए निकले थे, जिसमें से कि आज भी तहखाना नंबर दो बंद है, क्योंकि कहा जाता है कि उस तहखाने की रक्षा दैव्य शक्तियाँ व नाग देवता खुद करते हैं और अगर उस तहखाने को खोल दिया गया तो विश्व में बर्बादी छा जाएगी। इसलिए आज भी उस तहखाने को बंद रखा गया है और सरकार एवं बड़े-बड़े वैज्ञानिक भी उस तहखाने से दूर रहते हैं। इस मंदिर की स्थापना आठवीं शताब्दी में की गई थी और वेदों में, पुराणों में भी इस मंदिर का उल्लेख किया गया है। ये मंदिर विष्णु भगवान के एक सौ आठ प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है, जहां की कहा जाता है कि ये विष्णु भगवान का सबसे प्रिय स्थान है और वो यहीं अपने शेषनाग के ऊपर विराजते हैं। यहाँ पर उनकी बहुत ही भव्य और बहुत ही बड़ी मूर्ति विराजमान है।
तो अभी हम मंदिर के दर्शन करके आ चुके हैं। मंदिर के दर्शन हमने कुछ इस गेटअप में किए थे, जैसा कि आपको दिख रहा है। यहाँ पर आपको हर एक चीज़ का अलग अलग चार्ज देना पड़ेगा। तो हमने तो क्या करा, एक भैया को ढूंढ लिया, उनसे हमने उनका बैग मांग लिया। ये रहा बैग, अब उनका बैग देने का इंतजार कर रहे हैं। इस बैग में हमने सारा का सारा सामान रख दिया और हमारा काम हो गया दस रुपये में। सौ डेढ़ सौ काम हमारा दस रुपये में हो गया। तो अगर आप इस मंदिर पर आते हो तो ये बात ध्यान रखना, या तो आप वहीं से धोती पहन के आओ अपने होटल से, या फिर सामान अपना एक छोटा बैग भी लेकर आओ जिसके अंदर आप रखोगे तो दस रुपये में आपका सारा काम हो जाएगा। और मंदिर के अंदर काफ़ी शांति थी, काफ़ी खूबसूरत मंदिर था। मंदिर के अंदर एक विष्णु भगवान की बड़ी सी मूर्ति थी जो कि उनके शेषनाग के ऊपर वो लेटे हुए थे और काफ़ी भव्य मूर्ति थी। अंदर जो मैंने बताया था कि कुछ छह खजाने वाला द्वार है, वो तो देखने को नहीं मिला क्योंकि वो नीचे की बेसमेंट में था, जो कि अब जाने नहीं देते क्योंकि वहाँ पे इतना सारा खजाना है तो नॉर्मल पब्लिक को क्यों ही जाने देंगे।
सर से ही हमने इनका बैग जो है ले लिया था। सर जो है पुलिस ऑफिसर हैं, बाद में पता लगा हमें, लेकिन सर ने हमारी हेल्प कर दी थी बैग से, जिसकी वजह से हमने अपना काम आसानी से कर लिया था। Thank you so much
Thank you so much Nanni,
Nanni. Nanni.
thank you.
अगली बार इस बंदे के साथ मैं ट्रैवल नहीं करेगा। हर आधे घंटे में कुछ चाहिए इसको, हर आधे घंटे में प्लान चेंज होते हैं इसके।
अरे भाई आ, मैं यार
मैं नहीं आएगा, अज्ञातवास पे जाऊंगा साले, अज्ञात हो जाएगा मेरा।
मैं वीडियो एडिट कर रहा हूँ, मैं भाई से थोड़ी मदद मांग रहा हूँ, मतलब मेरे को कुछ मदद चाहिए।
ये मदद मांगने का टाइम है, सोने का टाइम है।
<laughs> भाई ये मेहनत, डेली वीडियो अपलोड करना मेहनत है ये।
हाँ, मेरे मेरे भी दो वीडियो आ रहे हैं, हर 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 एक दिन के बाद आ रहे हैं।
हाँ तुमने कब के करे, मैं डेली अपडेट देता हूँ भाई, डेली रात को। अब ये देखो ये बंदा सो रहा है और मैं इस टाइम अभी वीडियो एडिट कर रहा हूँ, तो इसके लिए एक लाइक comment शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।
एक ही साथ एडिट करके सब शेड्यूल कर देने का।